Hey guys, welcome back to my channel आज का जो वीडियो है वो एक एप के बारे में है वो एप है Select Cost इसके पहले भी मैंने दो वीडियो Select Cost के बारे में बनाए हैं उसमें सारे Question और Answer भी है आपको जो भी Question है वो एक की वीडियो में आपको मिल जाएंगे ये उसके पहले का जो वीडियो था उसमें भी मैंने सारी Procedures समझाई हुई है और अभी जो थर्ड वाला वीडियो है उसमें मैं फाइनली आपको बताऊंगी आपका जो मोस्ट इंपोटन क्वेशन है कि सिपिंग और सिओर का फाइनली क्या होगा क्योंकि बहुत सारी अफ़ाय फैली हुई है कि जितना मतलब आप प्रोड़क लेते हैं वह बन थावजन का प्रोड़क लेते तो बन थावजन टेक्सिस होगे और तीनों को मिला कि थ्री थावजन होगे तो ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि कल ही सेलेट कोस ने अपनी साइट पे और अपने एप पे ऑफिशली एनाउंस कर दिया है कि क्या क्या होने वाला है तो आज के वीडियो में यहीं बताने वाली हूँ और अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा भी हल्प लगे तो लाइक शेर और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलेगा तो अब हम वीडियो को चलो जल्दी से स्टार्ट करते हैं उन्हें नहीं यहां पे तीन ऑप्षन दिये हैं पेमेंट के पहला जो पेमेंट है वो है पेटीम से आप कर सकते हैं पेटीम से आपको करन लेते हैं तो उसमें पेमेंट और अपसिन टीम Works अमने बोला है कि चलोंगे आप 1000 decep 100 आपको recognizing लेते हैं और sipping जो cost होगी वो product के weight के according होगी अगर अब light light लोगे तो उन्होंने बोला है कि starting होता है 200 से sipping cost है वो 200 से starting होती है यानि कि आप 1000 का जामान मंगवाते हैं तो उसमें 500 लगेगा tax 500 के आसपास tax लगेगा और 200 के आसपास sipping cost लगेगा यानि कि कितने में पड़ेगा सत्रा सो में पड़ेगा अजार का जामान जो है आपको सत्रा सो में पड़ेगा sipping and tax के साथ अगर आप paytm से मगवाते हो तो उन्होंने ये बताया है उसके बाद उन्होंने बताया है कि अगर आप COD करना चाते हैं तो COD कर सबते हो COD में जैसे मैंने पहले दो वीडियो में आपको अलरी बताया था कि COD में advance में 45 रुपीस आपको pay करने होगे और बाकी के जो है वो आपको जब product receive हो जाएगी तब pay करने होगे तो COD में उन्होंने लिखा है कि COD में tax के charges वो ही 1000 रुपे है वो ही लेके चलता है कि 1000 रुपे की हम product लेते हैं तो tax charges COD में लगेंगे 600 रुपीस और उसमें जो weight होगा product का उसकी according shipping cost लगेगी वो 200 around से start होती है तो उसमें क्या होगा कि जो 1000 का आपका जो सामान है वो 1850 रुपीस में यानि कि 1850 रुपे में आपको पड़ेगा tax and shipping के साथ ये approach figure है सबकी कोई ऐसे नहीं है कि हाँ 1000 का सामान लोगे तो अधर्सों में ही पड़ेगा ऐसा नहीं है लेकिन approach इतनी ही around पड़ेगा इससे ज्यादा नहीं होगा बहुत यानि कि 1000 का सामान जो है वो सिधा 3000 में नहीं मिलेगा जो लोगों ने बहुत सारी अफ़ाय फैलाए रखी है कि यह आँ double shipping डबंग double tax ले रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि 1000 का सामान सिधा 3000 में पड़ने वाला है और थर्ड वाला जो option है जो उन्होंने रखा है उसमें उन्होंने रखा है कि international credit card से भी आप payment कर सकते हैं वहाँ पे कैसा होगा कि taxis and shipping cost जो है वो आपके वेट उपर जो प्रोड़क का वेट होगा उसके according होगी और starting होगा 500 रुपीस से और आपको total amount उसमें कितना पे करना प पड़ेगा जहां रुपे की product होगी तो 500 shipping और taxes को मिला के 500 यान की 1500 round आपको पे करना होगा अगर आप international card से shopping करते हैं तो तो इस तरह के उन्होंने 3 option दिये हैं और आप समझ सकते हैं कि 1000 की product आपको 1700 में 1500 में tax and shipping के साथ पड़ेगी अगर आप तीनों में इसे कोई भी option करेंगे तो यह जो अब भी आपको taxes and shipping के साथ 1500-1800 में पड़ रही है वही product आपको कोई अधर साइट से 3000-4 अजा तक पड़ेगी क्योंकि इसकी price already कम है दूसरी साइट के हिसाब से 10 मलब की 10 गुना कम है तो आप समझ सकते हैं कि आप taxes and shipping add कर भी लेंगे तो भी आपको यह स good taxes and delivery क्योंकि यह नई आप है तो यह लोग इतना उनका margin उन्होंने नहीं रखा है तो आपको in the end यह वाला जो है वो सस्ता ही पड़ने वाला है तो 1000 की product आपको वह 1500-1800 में taxes and shipping के साथ पड़ेंगी वह figure पकड़के ही आपको अब चलना है और आप जाके salad को उसके app पे और उसकी site पे भी check कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने वहाँ पर कलका डाल दिया है तो यह जो सारी अफ़ाए थी यहां जो भी था वो गलत था कि double tax plus double shipping लगेगा और तीन गुना भाव हो जाएगा वो नहीं है और दूसरी बात कि बहुत सारे लोगों ने Indian post का प जाएगा अब लेकिन उसमें वह अच्छी बात हो है कि taxes नहीं लगेंगे सीफ आपको shipping के ही प्रो जो प्राइज है वो पे करनी होगी तो आपका जो tax का जो money है वो बच जाएगा तो बैटर वो ही है कि आप Indian post से मंगवाओ भले ही थोड़े देर बात आपको product मिलें तो आज की वीडियो में यही था अगर मेरा वीडियो थोड़ा भी helpful लगा हो तो मेरे वीडियो को like share और में चैनल को subscribe करना मत भूलेगा अब मिलेंगे हम हमारे अगले वीडियो में टीज दें टाटा बाई बाई